हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी का फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में रॉयल साइंस वाला यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज मैं फिर से उपस्थित हुआ हूं आपके लिए Biology के टॉप मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर। जो आज के का जो टॉपिक है वह है Respiratory system, जो आपके NEET exam 2024, BScnursing, CUET exam 2024 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। और जितने भी ऑल गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बायो के क्वेश्चंस आते हैं उन सभी के लिए यह मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो रहने वाली है। तो देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, मानव की कलाई में नाड़ी स्पंदन करती है हृदय गति से तीव्र, हृदय गति से मंद, हृदय से भिन्न दर पर, हृदय के समान दर पर। जो मानव कलाई में जो नब्ज होती है या नाड़ी स्पंदन करती है वह किसके समान करती है? तो हृदय गति के समान दर पर स्पंदन करती है। Next question number two, cement factory के मजदूरों को कौन सी बीमारी होने की संभावना रहती है? ल्यूकेमिया, अस्थि मज्जा रोग, साइटोसिलिकोसिस, एस्बेस्टोसिस। तो जो सीमेंट की फैक्ट्री में कार्य करते हैं उनको श्वसन संबंधी बीमारी या सांस संबंधी बीमारी रहने का खतरा रहता है, तो वह बीमारी है साइटोसिलिकोसिस। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है? श्वसन, प्रकाश संश्लेषण, अंतर्ग्रहण, अवशोषण। तो किस में ऊर्जा फ्री होती है यानी मुक्त होती है? ऑप्शन बी इसका सही है, श्वसन रेस्पिरेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे कोशिकीय श्वसन भी कहा जाता है? अंतःश्वसन, बाह्य श्वसन, अनाक्सी श्वसन, आक्सी श्वसन। तो कोशिकीय श्वसन किसे कहा जाता है? इंट्रासेल्यूलर रेस्पिरेशन यानी अंतःश्वसन को कोशिकीय श्वसन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, श्वसन के संबंध में सत्य कथन की पहचान कीजिए। यह एक जैव रासायनिक प्रक्रिया है, इसमें भोजन का ऑक्सीकरण होता है, एटीपी के रूप में ऊर्जा मुक्त होती है। उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। तो देखिए श्वसन एक ऐसी प्रक्रिया है जो कि जैव रासायनिक प्रक्रिया है, इसमें हमारे भोजन का ऑक्सीकरण होता है और एटीपी के रूप में ऊर्जा भी मुक्त होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? श्वसन कहते हैं। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब है, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, मानव शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन किसके माध्यम से किया जाता है? हीमोग्लोबिन, रुधिर प्लाज्मा, ए तथा बी दोनों, रुधिर प्लेटलेट्स। तो मानव के शरीर में जो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन होता है वो होता है हीमोग्लोबिन, रुधिर प्लाज्मा दोनों के द्वारा। तो ऑप्शन सी इसका सही है, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सात, निश्वसन के समय ग्रहण की गई वायु में ऑक्सीजन का कितना प्रतिशत होता है? सत्रह प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत, तेईस प्रतिशत, जीरो दशमलव जीरो थ्री प्रतिशत। तो निश्वसन के समय ग्रहण की गई वायु में ऑक्सीजन की कितनी प्रतिशतता होती है? तो इसका सही जवाब है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी वन यानी इक्कीस प्रतिशत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फेफड़ों में गैसों का आदान प्रदान किस माध्यम से होता है? रुधिर द्वारा, श्वास नली द्वारा, वायु कूपिकाओं द्वारा, धमनियों द्वारा। तो फेफड़ों में जो गैसों का एक्सचेंज या आदान प्रदान किसके द्वारा होता है? वायु कूपिकाओं के द्वारा। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, उच्छ्वासन की प्रक्रिया में शरीर के बाहर निकाली गई वायु में ऑक्सीजन का कितना प्रतिशत होता है? Twenty one, twenty three, four percent और सेवनटीन प्रतिशत या परसेंट। तो उच्छ्वासन और निश्वासन में कितना होता था? इक्कीस परसेंट और उच्छ्वासन में कितना होता है? सत्रह परसेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, श्वासोच्छ्वास तथा श्वसन के विषय में सत्य कथन की पहचान कीजिए। श्वासोच्छ्वास कोशिकाओं के बाहर जबकि श्वसन कोशिकाओं के भीतर होता है, बिल्कुल सही बात। श्वासोच्छ्वास की क्रिया में ऊर्जा उत्पन्न नहीं होती जबकि श्वसन में ऊर्जा उत्पन्न होती है, सही है ये भी। नेक्स्ट, श्वासोच्छ्वास एक भौतिक क्रिया है जबकि श्वसन एक जैव रासायनिक क्रिया है, सही बात है ये भी। तो इसका ऑप्शन डी सही जवाब है, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं, मानव शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन किस माध्यम से होता है? हीमोग्लोबिन के माध्यम से, प्लाज्मा में घुलकर, बाइकार्बोनेट के रूप में, उपरोक्त सभी माध्यमों से। तो ये सभी ऑप्शन सही हैं, तो उपरोक्त सभी आएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भोजन निगलते समय श्वास मार्ग किस अंग द्वारा बंद हो जाता है? एपिग्लोटिस, कंठ, श्वास नली, श्वसनी। तो भोजन निगलते समय श्वास मार्ग किससे बंद हो जाता है? तो वो हो जाता है आपका एपिग्लोटिस। और कंठ के द्वारा क्या होता है? वॉइस क्रिएट होती है, यानी आवाज आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हीमोग्लोबिन के विषय में असत्य कथन की पहचान कीजिए। यह लोहे युक्त प्रोटीन है, इसका निर्माण हीम वर्णक तथा ग्लोबिन प्रोटीन से होता है, बिल्कुल ये भी कथन सत्य है। इनमें वायु के संपर्क में आकर ऑक्सी हीमोग्लोबिन नाम का अस्थायी यौगिक का निर्माण करता है, ये भी सत्य करता है। तो ये पूछ रहा है कौन सा कथन सही है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखते हैं। संपर्क में आकर ऑक्सी हीमोग्लोबिन नामक अस्थायी यौगिक का निर्माण करता है। यह लोहयुक्त प्रोटीन है। इसका निर्माण हीम वर्णक तथा ग्लोबिन प्रोटीन के द्वारा होता है। तो असत्य कथन की पूछ रहा है, इनमें से असत्य कोई है नहीं, तो इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य में दायां फेफड़ा कितने पिंडों में विभाजित होता है? तीन, दो, एक, चार। तो मनुष्य में जो दायां फेफड़ा होता है वह तीन पिंडों में विभाजित होता है। एम्फाइसेमा बीमारी का संबंध किससे है? वृक्क, कंठ, हृदय, फेफड़े। तो ऑप्शन बी सही है। एम्फाइसेमा बीमारी का जो संबंध है वह फेफड़ों से है। फेफड़ों की सुरक्षा हेतु तो उनके ऊपर कौन सी झिल्ली का आवरण बना होता है? प्लूरा झिल्ली, श्लेष्मा झिल्ली, आक्सी झिल्ली, क्रेब्स झिल्ली। तो प्लूरा झिल्ली, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। किसके ऑक्सीकरण द्वारा उत्पन्न ऊर्जा को श्वसन कहा जाता है? ग्लूकोज, माल्टोज, शर्करा, उपरोक्त सभी। तो इसका सही जवाब है ग्लूकोज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। यहाँ एक है, इसके आगे वो पीडीएफ बनाते समय कट गया है। ऑक्सी श्वसन की क्रिया में कितनी ऊर्जा उत्पादन होता है? पैंतीस एटीपी, अड़तीस एटीपी, दो एटीपी, ग्यारह एटीपी। तो कितना होता है ऑक्सी श्वसन की क्रिया में? क्वेश्चन नंबर एटीन का सही जवाब अड़तीस एटीपी। एटीपी की full form adenosine triphosphate. Next question nineteen को देखते हैं दोस्तों। नाइनटीन क्वेश्चन क्या कहता है? जब अनाक्सी श्वसन की क्रिया जीवाणु और कवक में होती है तो उसे क्या कहते हैं? किण्वन, डायफ्राम्स, क्रेब्स चक्र, इनमें से कोई नहीं। जब अनाक्सी श्वसन की क्रिया किसमें होती है? किसमें होती है? जीवाणु तथा कवक में होती है तो उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए किण्वन यानी फर्मेंटेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। गहरी सांस लेने पर कितने लीटर गैस का ग्रहण की जाती है? Three point five, four point five, one point five, six. तो कितनी की जाती है? थ्री पॉइंट फाइव। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। क्रेब्स चक्र की क्रिया किसके अंदर संपन्न होती है? माइटोकॉन्ड्रिया, फेफड़े, श्वसन नलिका, हृदय। तो जो क्रेब्स चक्र की क्रिया होती है दोस्तों वह माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर संपन्न होती है। और माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस भी कहा जाता है, यानी ऊर्जा गृह। और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर डीएनए भी पाए जाते हैं, ठीक। इसके अलावा डीएनए और कहाँ देखने को मिलेगा आपको? कोशिका के केंद्रक में। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब मनुष्य कार्य करता है तो मांसपेशियों में ऑक्सीजन के अभाव में पायरुविक अम्ल का विखंडन हो जाता है, जल में लैक्टिक अम्ल और कार्बन डाइऑक्साइड में, कोलेस्ट्रॉल में। तो इसका क्या हो जाता है आंसर? बी सही, लैक्टिक अम्ल और कार्बन डाइऑक्साइड में पायरुविक अम्ल टूट जाता है जब वह कार्य करता है। तो मनुष्य में दायां फेफड़ा कितने पिंडों में विभाजित होता है? तीन में। ये फिर से रिपीटेड क्वेश्चन है, फिर से वही पीडीएफ आ गई है ये दोस्तों। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 23, फेफड़ों में कितने लीटर गैस धारण करने की अधिकतम क्षमता होती है? 9 लीटर, 11 लीटर, 5 लीटर, 7 लीटर। तो फेफड़े अधिकतम 5 लीटर गैस धारण कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, ऑक्सीजन ग्रहण एवं कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन की मात्रा किस पर निर्भर करती है? हीमोग्लोबिन पर, हृदय की क्रिया पर, फेफड़ों पर, धमनियों पर। तो सही जवाब है ऑप्शन बी हीमोग्लोबिन पर। क्वेश्चन नंबर 25, कोशिकीय श्वसन कोशिकाओं के अंदर कितने चक्करों में पूरा होता है? 2, 3, 6, 4। तो जो सेलुलर रेस्पिरेशन है वो कोशिकाओं के अंदर कितने चक्करों में पूर्ण होता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 2 चक्रों में पूर्ण यानी कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर 26, ऑक्सी श्वसन की क्रिया कोशिका के किस भाग में संपन्न होती है? कोशिका द्रव्य व माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम व हरितलवक, केंद्रक तथा कोशिका भित्ति, जीव द्रव्य एवं तारकाएं। तो कहाँ होती है वह? कोशिका द्रव्य एवं माइटोकॉन्ड्रिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वायुमंडलीय ऑक्सीजन को फेफड़ों में ग्रहण करना और शरीर के विभिन्न अंग एवं भागों से आई हुई कार्बन डाइऑक्साइड गैस को वायुमंडल में मुक्त करने की क्रिया को क्या कहा जाता है? स्वच्छवास, ऑक्सी श्वसन, अनाक्सी श्वसन, ये सभी। तो क्वेश्चन नंबर 27 का सही जवाब है श्वासोच्छ्वास, option A. Clear. Next question देखते हैं। कौन सी क्रिया ऑक्सी तथा अनाक्सी श्वसन का कॉमन स्टेप माना जाता है? ग्लाइकोलाइसिस, किण्वन, डायफ्रॉग, वाइटल। तो कौन सी मानी जाती है? ग्लाइकोलाइसिस। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। आज का लास्ट और आखिरी प्रश्न क्वेश्चन नंबर 29, एक स्वस्थ वयस्क व्यक्ति हृदय के धड़कने की औसत दर क्या होती है? 82 प्रति मिनट, 72 बार प्रति मिनट, 71 प्रति मिनट, 68 प्रति मिनट।
तो एक स्वस्थ जो वयस्क व्यक्ति होता है उसका हृदय औसतन बहत्तर बार प्रति मिनट की दर से धड़कता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। तो आज के यह टॉप मोस्ट इंपोर्टेंट 29 क्वेश्चन श्वसन वाले चैप्टर से आपको कैसे लगे, एक प्यारा सा कमेंट करना। यदि जो भी प्यारे बच्चे और युवा साथी दोस्त चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक के mcq के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।